हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। सो 29 जनवरी को यूएस के State Department एक रिपोर्ट पब्लिश करते हैं और बताते हैं कि साल 2023 में यूएस गवर्नमेंट ने साल 2022 के कंपैरिजन में 16% अधिक दूसरे देशों को हथियार बेचा है। 2023 में 238 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का यूएस गवर्नमेंट ने हथियार बेचा दूसरे देश को। अब ये 2022 और 2023 का डेटा में इंक्रीमेंट क्यों है, तो उसका पीछे का जो वजह है वो है रशिया और यूक्रेन के वॉर में। कहने का मतलब क्या है, तो रशिया और यूक्रेन वॉर में है, लेकिन फायदा किसे हो रहा है, तो फायदा हो रहा है यूएस को। ये हमारे लिए जानना इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है कि बहुत बार ऐसे हमारे सराउंडिंग में या हमारे आसपास लोकेलिटी में लोग कहते हैं कि हमें चाइना के साथ वॉर करना चाहिए, हमें पाकिस्तान के साथ वॉर करना चाहिए। एक चीज़ आप समझिए, इंडिया या पाकिस्तान या इंडिया या चाइना अगर वॉर में जाते हैं तो उस वॉर से डायरेक्ट जो बेनिफिट है वो किसे पहुंचेगा। एक चीज़ तो फिक्स्ड है कि अगर इंडिया और पाकिस्तान या इंडिया और चाइना अगर वॉर में रहते हैं या वॉर करते हैं तो नुकसान चाइना को भी होगा, नुकसान भारत को भी होगा। ये कह पाना मुश्किल है या अभी इम्पॉसिबल है कि किसको कितना नुकसान होगा, लेकिन एक चीज़ तो गारंटेड है कि यूएस को डेफिनेटली इससे फायदा होने वाला है, चाहे जैसे भी हो। अब मैं यूएस क्यों कह रहा हूं, तो सबसे पहले कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा और पर्सनली मैं ये भी चाहूंगा कि जो पॉइंट्स मैं रखूंगा, जब भी आप लोगों को वक्त मिले तो उस पॉइंट्स को अपने एंड पे ज़रूर पढ़िएगा, ताकि जो इंफॉर्मेशन है, ताकि जो जानकारी है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आए। अब यूएस गवर्नमेंट अगर किसी भी देश को अगर हथियार बेचती है तो उस हथियार को बेचने का दो तरीका होता है। एक तो होता है कि directly government to government deal होता है और दूसरा होता है गवर्नमेंट टू कंपनी। कहने का मतलब क्या है कि अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ यूएस अगर फैसला करते हैं कि उनको हथियार खरीदना है तो ये जो बातचीत है ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हो रहा है। और अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहे तो जो यूएस में जो आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उससे भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हथियार खरीद सकती है। दोनों कंडीशन में एक जो कॉमन पॉइंट है वो ये है कि किसी भी कंडीशन में गवर्नमेंट ऑफ यूएस के अप्रूवल के बिना कोई भी कंपनी जो यूएस में ऑपरेट कर रही है वो किसी को हथियार नहीं बेच सकती है। तो अगर इसको अगर हम कंक्लूजन में बताएं तो बहुत ही स्पष्ट है कि बिना यूएस गवर्नमेंट के अप्रूवल का आप यूएस से हथियार नहीं खरीद सकते हैं।
अब क्योंकि रशिया और यूक्रेन वॉर में है और इस वॉर को दो साल हो चुका है, फरवरी 2022 से ये जंग शुरू हुआ और आज हम 2024 फरवरी के महीने में है, आठ दस दिन का ही बस गैप रह गया है। ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि ये लड़ाई दो साल हो गया है। फायदा किसको हो रहा है? तो फायदा हो रहा है यूएस को, और फायदा भी छोटा मोटा नहीं, 16 परसेंट का बेनिफिट है। ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा अमाउंट हो जाता है। अब जब ये जंग शुरू हुआ था रशिया और यूक्रेन के बीच में, तो जो वेस्टर्न मीडियाज थे या जो वैसे कंट्रीज थे जो यूएस के साथ में हैं या तो जो यूक्रेन के साथ में हैं, वो बढ़ चढ़कर व्लादिमीर पुतिन या रशिया के बारे में बुराई किए। तो इससे एक ऐसा परसेप्शन क्रिएट हो गया कि व्लादिमीर पुतिन या रशिया गलत हैं या ये एग्रेसर हैं और ये खामखा बेकसूर लोगों को मार रहे हैं। एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जंग कहीं पे भी हो, हिंदुस्तान में हो या बांग्लादेश में हो या पाकिस्तान में हो या रशिया में हो, जो सबसे ज्यादा जो सफरिंग होती है वो वहां के कॉमन सिविलियंस को ही होती है। लेकिन अगर कोई देश, खास करके एनिमी स्टेट, कहने का मतलब है कि रशिया और यूएस के बीच में जो रिलेशन है वो खराब है, तो एक चीज तो कम से कम डेफिनेट आप मान लीजिए कि कभी भी जब यूएस रशिया के बारे में बात करेगा तो उसके बारे में वो नेगेटिव ही बात करेगा, और जब रशिया यूएस के बारे में बात करेगा तभी भी वो नेगेटिव ही बात करेगा। हमारे लिए एज एन कॉमन सिविलियन या हमारे जैसे आई मीन टू से कि जो स्टूडेंट तबका है, हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है ना कि ना हम रशिया की तरफ झुक के देखें ना हम यूएस की तरफ झुक के देखें। हम कोशिश करें कि जो फैक्ट एंड फिगर के बेसिस पे हम अपनी चीजों को एनालाइज करें। अब खास करके आपका जर्मनी हो गया या यूके हो गया, ये लोग बढ़ चढ़ के यूक्रेन को सपोर्ट किए। सपोर्ट कैसे किए? फाइनेंशियल एड दिए, हथियार दिए और भी अलग तरीके का डिप्लोमेटिक प्रेशर क्रिएट किया गया, इकोनॉमिक सैंक्शन लगाया गया। I am sure कि आप लोगों ने भी वो यूट्यूब पे शॉर्ट्स देखा होगा जहाँ पे एक जर्नलिस्ट हमारे डॉक्टर एस जयशंकर से पूछते हैं कि इंडिया भारत रशिया से ऑयल परचेस करना बंद क्यों नहीं करता है, जहां पे डॉक्टर जयशंकर सर कहते हैं कि जितना भारत एक महीने में ऑयल परचेस करता है रशिया से, उतना यूरोपियन कंट्रीज एक दिन में ही परचेस करते हैं। तो ये सब कुछ तरीका था जहां पे यूएस चाहता था कि वो रशिया के ऊपर प्रेशर क्रिएट करे और रशिया का जो इफेक्टिवनेस है उसको कम किया जाए। ये तो था एक चेहरा यूएस का, लेकिन दूसरा चेहरा ये भी है कि इस वॉर में जो डायरेक्ट बेनिफिशियरी है वो भी यूएस ही है। यूएस के कुछ आर्म्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जैसे कि Lockheed Martin हो गया या बोइंग हो गया या General Dynamics हो गए, इन सब के जो शेयर्स हैं, इन सब के शेयर्स काफी बढ़े हैं। और क्योंकि इन सब के शेयर्स बढ़े हैं तो कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट ऑफ यूएस है वो इसका डायरेक्ट बेनिफिशियरी है। अब अगर आप इंटरनेट पे अगर आप जाएंगे और पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इस दुनिया में जो 40% जो आर्म्स एमुनेशन है वो डायरेक्टली सप्लाइड बाय यूएस है। अब कहने का मतलब क्या है ना कि बहुत हद तक ये मुमकिन है कि अगर दो देश आपस में लड़ें तो कोई ना कोई हथियार का एलिमेंट दोनों देशों के पास में होगा जो कि डायरेक्टली सप्लाइड बाय यूएस है। अब आप इस चीज को एज एन बिजनेसमैन के पर्सपेक्टिव से सोचिए और समझिए कि क्या कभी यूएस या आर्म्स एमुनेशन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज कभी ये चाहेंगे कि दुनिया में जंग ना हो, क्योंकि अगर उस कंपनी का बिजनेस ही है हथियार बनाना, असला बनाना या अलग-अलग, अ, रेंजेस के वेपन बनाना, रॉकेट बनाना, तो वो कंपनी कभी भी नहीं चाहेंगे ना कि इस दुनिया में शांति बरकरार है, और खास करके यूएस भी कभी नहीं चाहेगा। इनफैक्ट यूएस का जो फॉरेन पॉलिसी और उसका जो इकोनॉमिक पॉलिसी है उसमें बहुत बड़ा जो रोल है वो वेपन सेल का है। कहने का मतलब क्या है कि अगर यूएस किसी भी कंट्री के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को अच्छा करता है या अच्छा करना चाहता है तो वहां पे कहीं ना कहीं US back of the mind में ये पुश करता है कि उस सामने वाले देश को वो हथियार बेचे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यूएस और सऊदी अरेबिया का अगर आप, अ, रिलेशन देखेंगे तो फेयरली एक अच्छा रिलेशन है, लेकिन उसमें भी अगर आप स्पेसिफिक अगर आप सर्च करेंगे सिंपली कि सऊदी अरेबिया के पास कितने वेपन है यूएस के, अ, द्वारा बेचा गया, तो सम अराउंड 80-85% या मोर देन 85% जो वेपन सऊदी अरेबिया के पास में है वो डायरेक्टली सप्लाइड बाय यूएस है। ये भी एक बहुत बड़ा वजह है ना कि क्यों अभी, अ, जो हमास और इसराइल के बीच में जो वॉर चल रहा है वहां पे सऊदी अरेबिया चुप है। उसके पीछे का और भी वजह है कि ईरान और सऊदी अरेबिया का जो रिलेशन है वो अच्छे नहीं है, क्योंकि यूएस सऊदी अरेबिया को हथियार बेचता है तो इस चीज से जो ईरान है वो अनकंफर्टेबल फील होता है। अब इसको आप एक एग्जांपल से समझिए कि अगर यूएस कॉन्टिन्यूअसली पाकिस्तान को अगर हथियार बेचेगा तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या इंडियंस उस चीज से अनकंफर्टेबल होंगे और वो अनकंफर्टेबल होना जायज है। लेकिन हर सिचुएशन में बेनिफिट किसको हो रहा है, तो बेनिफिट यूएस को हो रहा है। तो अगर ईरान कंसर्न्ड है यूएस से या सऊदी अरेबिया से तो उसका जो कंसर्न है उसका वो कंसर्न काफी जेन्युइन है। मीडिया में एक ऐसा परसेप्शन है कि, अ, नॉर्थ कोरिया के किम जोंग उन या आपके ईरान या आपके वेनेजुएला काफी बुरे देश हैं। तो ये सब जो पर्सपे-, अ, पर्स-, अ, पर्सपेक्टिव जो डेवलप किया गया है वो यूएस के द्वारा डेवलप किया गया है। अब कॉमन सिविलियंस शायद उनके पास इतना वक्त नहीं होता है कि वो एक एक चीज को वेरीफाई करें, क्योंकि फेसबुक हो गया या ट्विटर हो गया बहुत हद तक ये यूएस का जो एजेंडा है उसको ये पुश करते हैं। तो अगली बार से जब भी हम न्यूज़ पढ़ें या न्यूज़ में हम सुने कि ईरान के ऊपर सैंक्शन लगा दिया गया है या तो ईरान के बारे में कोई ऐसा न्यूज़ पब्लिश किया जाए जो कि ईरान का इमेज को डेंट पहुंचाता हो, तो ये एज एन स्टूडेंट तबका हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी होता है कि उस चीज़ को एक बार हम खुद से भी पढ़ें, ना कि हम किसी दूसरे के पर्सपेक्टिव से हम देखें और समझें। क्योंकि geopolitics में कोई भी देश किसी का फ्रेंड या एनिमी नहीं होता है। अगर आज इंडिया अपने जो कैपेबिलिटीज है अगर उसको बढ़ा लेता है तो बहुत सारे कंट्रीज इंडिया के साथ आके एसोसिएट होना चाहेंगे। वहीं अगर कभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या, या भारत का जो कंडीशन है अगर वो किसी भी कारण से अगर ख़राब हो जाता है तो जो देश आज भारत के साथ क्लोज आना चाहते हैं वही देश भारत के दुश्मन भी बन जाएंगे। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो उसके लिए मैं उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.